राधे राधे एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम 16 दिवसीय महालक्ष्मी व्रत पूजा विधि के बारे में जानेंगे। कलयुग में लक्ष्मी प्राप्ति का ये महापर्व माना जाता है। पीढ़ी दर पीढ़ी यदि आप लक्ष्मी प्राप्त करना चाहते हैं तो ये 16 दिवसीय महालक्ष्मी के व्रत अवश्य रूप से करने चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि महालक्ष्मी के 16 दिवसीय व्रत कैसे किए जाते हैं, किस प्रकार से स्थापना करते हैं, पूजन कैसे करते हैं और 16 दिन तक किस प्रकार से रोज पूजा की जाती है। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी यानी कि राधाष्टमी से लेकर के अश्विन कृष्ण पक्ष की अष्टमी, क्वार मास की अष्टमी तक, कृष्ण पक्ष की अष्टमी तक यानी कि श्राद्ध पक्ष की अष्टमी तक ये व्रत किए जाते हैं। तिथि घटने बढ़ने से कभी ये पंद्रह दिन के होते हैं, कभी सत्रह दिन के भी हो जाते हैं, तो उससे हमारा कोई मतलब नहीं है। राधाष्टमी से लेकर के हम इस व्रत को आगे श्राद्ध पक्ष की अष्टमी तिथि तक करते हैं। अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि तक ये व्रत पूजन किए जाते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पूजा विधि को जानने वाले हैं। तो इससे पहले हम कुछ बातें जान लेते हैं कि इस व्रत को सबसे पहले भगवान श्री कृष्ण ने पांडवों से कराया था, जो कि अपना सारा राजपाट खो चुके थे और इस व्रत के प्रभाव से उन्होंने फिर से अपने राज्य को वापस पा लिया था। तो बहुत ही प्रभावशाली ये व्रत पूजन है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले क्या होता है, इसके लिए एक लक्ष्मी कलश की स्थापना की जाती है। चौकी सजा लें और इस तरीके से चौकी सजाएं कि पूजा करने वाले का जो मुख है वो उत्तर दिशा की ओर रहे, उत्तर पूर्व या उत्तर या पूर्व दिशा की ओर रहे। और यहाँ पर देखिए, अष्टदल कमल के ऊपर एक कलश रखें। कलश के अंदर आप देखिए लौंग, इलायची, सिक्का, सुपारी, हल्दी की गांठ के अलावा एक कमलगट्टा और एक कौड़ी और एक गोमती चक्र जोड़े से भी आप डाल सकते हैं। और उसके बाद में एक नारियल आप चाहे खड़ा रख लीजिए, चाहे उसका मुख अपनी ओर रख लीजिए, पंचपल्लव लगा लीजिए। इस तरीके से लक्ष्मी कलश की स्थापना करने के बाद में उनकी तस्वीर को या फिर आपके पास जो भी मूर्ति हो उन्हें आप विराजमान करें गंगा जल से धुल करके। यहाँ पर देखिए, हाथी की भी पूजा की जाती है, ये आखिरी दिन की जाती है। गजलक्ष्मी का पूजन महालक्ष्मी के जो सोलह दिवसीय व्रत है उसमें आखिरी दिन किया जाता है। तो आप हाथी देखिए लास्ट दिन आपको लेकर के आना है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप पहले लेकर के आए। मिट्टी के हाथी मिल जाते हैं मार्केट में, बहुत ही सुंदर सुंदर से आते हैं उस टाइम पे। और इसी के साथ में गणेश जी की हम स्थापना करेंगे। माता लक्ष्मी की पूजा कभी भी अकेले नहीं करनी चाहिए। स्थायी वास यदि आप चाहते हैं तो इसमें एक कभी भी जैसे या तो विष्णु भगवान के साथ करें और या फिर गणेश जी के साथ करें। और वैसे भी हर पूजा में गणेश जी की स्थापना अवश्य की जाती है। उसके बाद में लक्ष्मी सूचक जितनी भी चीज़ें होती हैं, यहाँ पर आप गोमती चक्र, कमलगट्टा और कौड़ी और सोने चांदी की चीज़ें भी आप पूजा में रख सकते हैं। और एक दीपक आप शुद्ध देसी घी का बना लें और धूप बना लें एक, और साथ में दूर्वा। इस व्रत में दूर्वा का बहुत महत्व होता है, तो सोलह दूर्वा लेकर के आप इस तरीके से दुर्वांकुर से आप इस प्रकार से सभी को छींटा दे करके स्नान का भाव कराएंगे। यदि आपकी कोई भी मूर्ति है माता लक्ष्मी की और गणेश जी की, तो आप उन्हें पंचामृत से स्नान कराइए। तरीके से आप सांकेतिक स्नान भी करा देते करा सकते हैं। उसके बाद में हम गणेश भगवान का नाम लेते हुए, माता महालक्ष्मी का नाम लेते हुए हम इस प्रकार से धूप दीप को प्रज्वलित कर देते हैं। और इसके बाद में देखिए हम सबसे पहले गणेश जी का पूजन करेंगे, उनको टीका करेंगे और उनके ऊपर अक्षत अर्पित करेंगे। और इसके बाद में देखिए वस्त्र रूपी कलावा अर्पित करेंगे। गुड़हल का पुष्प हो तो वो आप अर्पित करें और जनेऊ अर्पित करें यदि आपके पास जनेऊ है तो, और दूर्वा अर्पित करें। गणेश जी को दूर्वा अत्यधिक प्रिय है और ये जो 16 दिवसीय महालक्ष्मी का व्रत पूजन है इसमें दूर्वा का विशेष प्रयोग किया जाता है। तो दूर्वा आप इकट्ठी ले आएँ पार्क से कहीं से भी और आप अपने फ्रिज में उठा करके रख लें, क्योंकि बासी नहीं होती है दूर्वा। तो इस तरीके से देखिए हमने गणेश जी को भी धूप दीप यहाँ पर दिखा दिए हैं और उसके बाद में हम वरुण कलश देव का भी पूजन करेंगे। इस प्रकार से उन्हें टीका करेंगे, उन पर अक्षत अर्पित करेंगे और यहाँ पर पुष्प भी हम अर्पित कर देंगे। और इसके बाद में यहाँ पर देखिए हम पूजन करेंगे, सभी को हम धूप दीप दिखा देंगे, धूपम दीपम समर्पयामि। और इसके बाद में हम गज का, देखिए यहाँ पर ये जो गज का पूजन है प्रथम दिन नहीं किया जाता है, आप चाहे तो ला करके रख सकते हैं, पूजन कर सकते हैं। ये आखिरी दिन की पूजा होती है गज का पूजन जब किया जाता है। और हमें माता महालक्ष्मी की बैठी हुई हमें प्रतिमा या फिर तस्वीर लेनी है, कमल के ऊपर विराजमान हो और उसमें हाथी अवश्य होने चाहिए उस फोटो में या प्रतिमा में हाथी अवश्य हों, क्योंकि इन 16 दिवसीय व्रतों में हाथी की पूजा का विशेष महत्व रहता है। हाथी को देखिए, हाथी का पूजन करने के बाद में दूर्वा अर्पित करेंगे, पुष्प अर्पित करेंगे और जो लक्ष्मी सूचक चीज़ें हमने रखी हैं उनका भी हम पूजन करेंगे, दीप नारायण का भी हम पूजन कर देंगे इस प्रकार से। और उसके बाद में यहाँ पर देखिए लास्ट में हम इस प्रकार से माता महालक्ष्मी का पूजन करेंगे। फोटो में जो गज दिए गए हैं उनका भी हम इस तरीके से टीका करेंगे, उनको भी हम अक्षत अर्पित करेंगे, पुष्प आदि अर्पित करेंगे। तो दोस्तों बहुत ही प्रभावशाली ये व्रत पूजन है। यदि जीवन में बहुत ही प्रयासों के बाद भी लगातार गरीबी बनी हुई है, घर में धन है मगर रुकता नहीं है, जैसा आता है वैसे चला जाता है। जिनके पास धन है भी और वो चाहते हैं कि चिरकाल तक लक्ष्मी जी पीढ़ी दर पीढ़ी हमें हम उनका आशीर्वाद सदैव प्राप्त होता रहे, तो इसलिए ये व्रत अवश्य रूप से करना चाहिए। कलयुग में इसे महाव्रत का महाव्रत कहा जाता है और कहा जाता है कि इस व्रत के प्रभाव से व्यक्ति के जन्म जन्मांतर की दरिद्रता दूर हो जाती है और माता महालक्ष्मी स्थायी वास करती है। तो देखिए माता महालक्ष्मी को गुलाब का पुष्प और कमल का पुष्प अत्यधिक प्रिय है, तो हो सके तो कमल का पुष्प अर्पित करें, नहीं तो आप गुलाब के पुष्प अर्पित करें। और इस व्रत पूजन में बेलपत्र भी ज़रूर माता महालक्ष्मी को अर्पित किया जाता है। तो बेलपत्र भी आप इकट्ठे तोड़ करके ले आएँ और उसे फ्रिज में आप उठा करके सुरक्षित रख सकते हैं।
इस तरीके से सभी को हम बेलपत्र अर्पित करेंगे और इसके बाद में जो भी फूल हो उससे अच्छी प्रकार से चौकी को हम सजा देंगे। अब देखिए, किसी भी मजबूरी से आप चौकी भी नहीं सजा पा रहे हैं तो कोई ऐसी चिंता की बात नहीं है। आप अपने घर के मंदिर की अच्छे से साफ़ सफाई करने के बाद में आपकी जो भी मंदिर में लक्ष्मी माता की जो फ़ोटो है उसको आप डेली आप उनका पूजन सुबह शाम इस प्रकार से करें। माता महालक्ष्मी को श्रृंगार की सामग्री भेंट करेंगे। देखिए, श्रृंगार की सामग्री आप प्रथम दिन भी कर सकते हैं, बीच में कभी भी कर सकते हैं, लास्ट दिन भी कर सकते हैं। और इसके बाद में मखाने की खीर, ड्राई फ्रूट और मखाने की और केसर डाल करके, इलायची डाल करके आप खीर बनाएं। ये फलाहारी व्रत होते हैं, इसमें अन्न नहीं खाया जाता। तो आप डेली कुछ ना कुछ सफ़ेद मिठाई बनाएं, दूध से मिठाई बना करके माता को आप मखाने की खीर अवश्य रूप से अर्पित करें। इसके अलावा फलाहारी कोई भी भोग प्रसाद आप माता को अर्पित कर सकते हैं, कोई भी, और फल भी अर्पित कर सकते हैं, ऋतुफल। और अंत में माता को मुख शुद्धिकरण के लिए इस प्रकार से देखिए, एक पान के ऊपर लौंग, इलायची और बताशा और हल्दी की गांठ हम अर्पित करेंगे। हल्दी कुमकुम भी आप माता को ज़रूर अर्पित करें, लक्ष्मी मैया को। तो इस प्रकार से पूजन करें। और यहाँ पर देखिए 16 गठानों वाला एक डोरा बनाया जाता है, इसमें 16 तार होने चाहिए। आप कलावा ले सकते हैं, अगर कच्चा सूत लेते हैं तो उसे आप हल्दी से रंग लें। और जो हमने अष्टदल कमल बनाया ना, उसे सफ़ेद नहीं रखेंगे, उसके ऊपर भी थोड़ा सा हल, हल्दी कुमकुम हम डाल करके उसके बाद ही उसके ऊपर हम कलश की स्थापना करेंगे। हम एक एक बारी देखिए एक एक गांठ लगाते जाएंगे और माता के मंत्र का हम जाप करते जाएंगे, माता महालक्ष्मी के मंत्र का हम जाप करते जाएंगे। तो 16 गठान हमें इसमें लगानी होती हैं। किसी किसी के यहाँ पर ऐसा रिवाज है कि जब हम हमारा एक व्रत संपूर्ण हो जाता है तो हम एक गांठ लगा देते हैं, दूसरे दिन हम दूसरी गांठ लगाते हैं, तीसरे दिन हम तीसरी लगाते हैं। किसी के यहाँ पर ऐसा है कि पहले दिन ही 16 गांठ लगा करके इस डोरे को भी माता के पास में स्थापित कर दिया जाता है और आखिरी दिन पूजा के बाद में इस डोरे को धारण किया जाता है हाथ में। और इस प्रकार से ये, ये जो डोरा है ये सिद्ध हो जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण ये डोरा होता है, इस डोरे का भी पूजन किया जाता है डेली। यहाँ इस डोरे को आप चाहें तो देखिए जब जितना चाहें उतना आप इसे पहन सकते हैं। आप चाहें तो 16 दिन के लिए पहन सकते हैं, 16 घंटे के लिए पहन सकते हैं या फिर पूरे वर्ष भर धारण कर सकते हैं। परंतु जब तक इस डोरे को धारण किया जाएगा तब तक सारे नियमों का पालन किया जाता है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा इसे पहनना संभव नहीं हो पाता है। उसके बाद में इत्र ज़रूर लगाएं। माता महालक्ष्मी का जो भी पूजन होता है ना वो वैभवशाली होता है, उसमें आप इत्र का अवश्य रूप से प्रयोग करें। और इस प्रकार से देखिए mahalakshmipooja की पुस्तक आती है, उसका भी आप पूजन करें और इसमें से कथा अवश्य रूप से पढ़ें। कथा का वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा, आप वहाँ से भी कथा सुन सकते हैं। और हाथ में दूर्वा लेकर के, मैंने जैसे कि आपको बताया कि इस व्रत पूजन में दूर्वा का बहुत महत्व होता है, तो हाथ में दूर्वा लेकर के आप इस प्रकार से महालक्ष्मी व्रत की कथा सुने और जब आपका और एक जल का कलश यहाँ पर लोटा भर के अवश्य रूप से रखें जब आप कथा सुने। तो इस प्रकार से जब आप इस चौकी की स्थापना करेंगे तब आपको ये पूजन करना है। इसी प्रकार से शाम को भी आप धूप दीप आरती करेंगे, भोग लगाएंगे माँ को। तो इस दिन देखिए डेली हमें छोटा सा हवन अवश्य रूप से करना है। हवन आप गाय के उपले के ऊपर भी कर सकते हैं या फिर आम की लकड़ी के ऊपर भी कर सकते हैं। और हवन में आप जो भी भोग नैवेद्य आपने चढ़ाया वो चढ़ाएं, सामग्री चढ़ाएं और कमल गट्टे से भी आप हवन कर सकते हैं। घी की आहुतियाँ दें माता महालक्ष्मी के नाम की। तो हवन हमें डेली ज़रूर करना है। और इसी के साथ में एक बात और है, डेली हमें अपनी चौखट पे एक दीपक अवश्य रूप से प्रज्वलित करना है। हो सके तो रंगोली बना करके छोटा सा कलश स्थापित करके और आप वहाँ एक दीपक अवश्य रूप से साइड में चौखट, जो हमारी मेन चौखट हो घर की, वहाँ पर अवश्य रूप से एक दीपक आप प्रज्वलित करें। और इसके देखिए जब आप घर के अंदर एंटर करें तो जब आप जो आपकी राइट साइड हो, आपका सीधे की तरफ, उधर हमें दिया ये प्रज्वलित करना है। वैसे तो चौखट के बीचों बीच किया जाता है, परंतु घर में बच्चे होते हैं, आना जाना लगा रहता है, तो इसलिए बीच में नहीं कर सकते, तो राइट हैंड पे हम इस दीपक को डेली प्रज्वलित करना है। अब एक बात और है, यदि आप देखिए व्रत भी नहीं कर पा रहे तो इन सोलह दिवस में माता महालक्ष्मी का पूजन अवश्य रूप से करना है हमें। पूर्णतः शुद्ध सात्विक रहते हुए व्रत नहीं कर पा रहे तो कोई बात नहीं, और एक दीपक तुलसी पे ज़रूर प्रज्वलित करना है इन सोलह दिनों में, और एक दीपक घर की चौखट के ऊपर हमें ज़रूर प्रज्वलित करना है। और माता महालक्ष्मी का सुबह शाम धूप दीप आरती भोग नैवेद्य से पूजन अवश्य रूप से करना है। तो इतना तो हमें करना ही चाहिए इन सोलह दिवस में। अगर आपके पास श्रीयंत्र है तो श्रीयंत्र को भी आप पूजा में स्थापित करें, उसका भी पूरे विधि विधान से धूप दीप भोग नैवेद्य आरती से पूजन करें। और इन दिनों में हमें कनकधारा स्रोत का पाठ अवश्य करना चाहिए, जिसका नाम में ही है कनकधारा स्रोत, मतलब सोने की वर्षा करने वाला स्रोत है, उसे आप ज़रूर पढ़ें। श्री सूक्त का भी आप पाठ कर सकते हैं, विष्णु सहस्त्र नाम का भी आप जाप कर सकते हैं, माता महालक्ष्मी के मंत्रों का भी आप कमलगट्टे की माला पर जाप कर सकते हैं। तो इस तरीके से पूजन करें। शुद्धता और साफ सफाई का हमें विशेष ध्यान रखना है इन सोलह दिनों में। महालक्ष्मी व्रत का सोलहवां दिन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। सोलहवें दिन गज लक्ष्मी की मूर्ति घर लाई जाती है, उनका पूजन किया जाता है। अब देखिए आप सोलह दिन तक व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो आप प्रथम दिन का व्रत कर लें, आठवें दिन का कर लें, सोलहवें दिन का कर लें, तो भी आपको संपूर्ण फल की प्राप्ति होती है। और देखिए जब आप प्रथम दिन यानी राधाष्टमी का कर लें, बीच में पूर्णिमा आएगी उस दिन का आप व्रत पूजन कर लें, और सोलहवां दिन जिस दिन गजलक्ष्मी की पूजा होती है ना उस दिन तो ज़रूर ही करें। अगर आप इन दो दिन भी नहीं कर पा रहे हैं तो सोलहवां दिन जो होगा ना उस दिन, जिस दिन गजलक्ष्मी घर लाई जाती है उस दिन तो सभी को पूजन अवश्य रूप से करना चाहिए। देखिए सोलह दिन तक चौकी तभी लगी रहेगी जब आप पूरे सोलह दिन का व्रत पूजन करते हैं, नहीं तो जिस दिन भी आप व्रत करें उससे अगले दिन चौकी को विस्थापित कर सकते हैं। आप जानते हैं कि वर्ष दो हज़ार तेईस में हमें ये व्रत पूजन कब करना है, तो सोलह दिवसीय महालक्ष्मी का जो व्रत शुरू हो रहा है वर्ष दो हज़ार तेईस में बाईस सितंबर से शुरू होकर के छः अक्टूबर तक ये व्रत चलने वाले हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहा होगा। वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में लक्ष्मी मैया की जय आप अवश्य लिखें। माता महालक्ष्मी की कृपा आप पर और हम पर और हमारे यूट्यूब परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे, इसी आशा के साथ विदा लेती हूँ फ्रेंड्स। जय हो लक्ष्मी मैया की। राधे राधे।